जिन लोगों ने 30 जून 2023 तक अपने पैन को आधार से लिंक नहीं किया है, उनको परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। लेकिन CBDT ने नोटिफिकेशन जारी कर इस बात की जानकारी दी है कि कुछ लोगों को पैन आधार लिंक ना होने पर भी राहत दी जा सकती है। दरसल जिन लोगों ने डेडलाइन से पहले लिंक इन कराने का शुल्क जमा कर दिया है, उनका पैन इनकोर्परेटिव होने से बच जाएगा। जिन पैन कार्ड होल्डर्स ने पेमेंट कर सहमती दे दी है, लेकिन 30 जून तक उनका पैन आधार लिंक नहीं हुआ है। उन्हें आएकर विभाग के ओर से राहत दी जा सकती है।